हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों इंग्लिश में एक वर्ड है MIND, जिसका इस्तेमाल इस प्रकार के सेंटेंसेस में होता है। जैसे हम किसी से कहते हैं मुझे इस काम को करने में कोई दिक्कत नहीं है, हाँ हाँ मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, या हम पूछते हैं किसी से कि आपको ये काम करने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, आपको वहाँ जाने में कोई दिक्कत तो नहीं है। तो दोस्तों ये Spoken English में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है, इसलिए MIND के यूजेस तो आपको सीखने ही चाहिए। अच्छा दोस्तों, आपको एंड तक वीडियो देखना चाहिए जिससे कि पूरी बात आप ठीक से समझ सकें। तो आज हम सीखेंगे यूजेस ऑफ MIND, कि MIND का इस्तेमाल हमको कैसे कैसे करना है। अच्छा दोस्तों, जब MIND इस प्रकार से यूज़ होता है तो ये वर्ब की तरह, क्रिया की तरह इस्तेमाल होता है, ये आपको याद रखना चाहिए। तो हम पहला यूज़ इसका सीखते हैं कि MIND का यूज़ क्या है। तो दोस्तों MIND जो है वो मेनली नेगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस के साथ इस्तेमाल होता है। वही लिखा है मैंने, mainly with negative and interrogative sentences, कि अगर कोई सेंटेंस नेगेटिव है, नकारात्मक वाक्य है, या इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, यानी कि प्रश्न वाला, प्रश्न पूछने वाला, क्वेश्चन पूछने वाला वाक्य है, तो आपको MIND का इस्तेमाल करना चाहिए। कैसे? जैसे यहाँ लिखा गया I don't mind doing it, मुझे इस काम को करने में कोई दिक्कत नहीं है। या दूसरा एग्जाम्पल लिखा मैंने, I don't mind calling him, हाँ मुझे उसको फ़ोन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं उसको फ़ोन कर लूँगा। आप दूसरे सेंटेंसेस भी बना सकते हैं, I don't mind going there, मैं मुझे वहाँ जाने में कोई दिक्कत नहीं है। I don't mind inviting him, मुझे उसको इन्वाइट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप देख रहे हैं जो डेली लाइफ में बोल, बोले जाने वाले सेंटेंसेस हैं उन, उनमें आप MIND का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा दोस्तों, इंट्रोगेटिव सेंटेंस में कैसे यूज़ होगा? क्वेश्चन पूछने में, जैसे would you mind waiting for a while, ये एक्चुअली रिक्वेस्ट की जा रही है, प्रार्थना की जा रही है कि कोई कहीं गया है और उसको वेट करने के लिए कहा जा रहा है, क्योंकि जिससे मिलना था वो आदमी शायद वहाँ पर नहीं है। तो would you mind waiting for a while, क्या आप थोड़ी देर तक इंतज़ार कर लेंगे, आपको उसमें कोई दिक्कत तो नहीं है। तो वेटिंग फॉर अ वाइल का मीनिंग क्या है दोस्तों? फॉर अ वाइल एक फ्रेज है जिसका मीनिंग होता है थोड़ी देर के लिए। जैसे आप बोल सकते हैं I waited for a while, I was there for a while, मैं वहाँ थोड़ी देर के लिए था। तो फॉर अ वाइल का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा Spoken English में होता है, तो फॉर अ वाइल आपको ज़रूर सीखना चाहिए, इसका मीनिंग है थोड़ी देर के लिए। तो यहाँ MIND का यूज़ हम सीख रहे हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस में, would you mind waiting for a while, क्या आप थोड़ी देर तक इंतज़ार कर लेंगे, आपको कोई दिक्कत तो नहीं। जैसे आप किसी को बोल सकते हैं would you mind coming here, कि आप यहाँ आ सकते हैं, आपको कोई दिक्कत तो नहीं है। Would you mind going to the market, आप बाज़ार जा, जा सकते हैं, मार्केट मेरे लिए थोड़ा सामान ला सकते हैं खरीद के, आपको कोई दिक्कत तो नहीं है। तो जब भी इस प्रकार से कोई सवाल पूछना हो, मत एक्चुअली ये रिक्वेस्ट है, तो आप इंट्रोगेटिव सेंटेंस में आप MIND का इस्तेमाल करेंगे और नेगेटिव सेंटेंस में इस्तेमाल करेंगे। तो दोस्तों ये था पहला यूज़। अब हम आते हैं दूसरे यूज़ पर कि सेंटेंस में कैसे, जैसे सेंटेंस बनता जो है ये, ये कैसे बनता है ये भी सीख लेते हैं। तो दोस्तों क्या करना है आपको, MIND के बाद आपको या तो नाउन या प्रोनाउन का इस्तेमाल करना है या फिर पॉजेसिव एडजेक्टिव का इस्तेमाल करना है। इन तीनों में से कोई एक यूज़ कर सकते हैं आप। जैसे नाउन यूज़ करेंगे तो आदमी का नाम ही लिख देंगे, प्रोनाउन यूज़ करेंगे तो उसके लिए जो प्रोनाउन यूज़ होता है वो लिख सकते हैं, या अगर आप पॉजेसिव एडजेक्टिव का इस्तेमाल करेंगे तो उस नाउन के लिए जो भी पॉजिटिव एडजेक्टिव लगता होगा वो यूज़ करेंगे और उसके साथ आपको जेरेंट का इस्तेमाल करना है। अच्छा दोस्तों, आप सोच रहे होंगे ये सब मैं ग्रामर कहाँ से ले आया बीच में, तो दोस्तों ग्रामर से घबराने की ज़रूरत नहीं, ग्रामर तो बहुत आसान चीज़ है, लोग खामखा घबराते हैं, थोड़ा सा ध्यान अगर लगा दिया जाए तो ग्रामर के एकदम बच्चों के खेलने की चीज़, कोई दिक्कत नहीं। मैं आपको बता देता हूँ, नाउन दुनिया की कोई भी चीज़, कोई भी आदमी, कोई भी जगह नाउन है। प्रोनाउन नाउन के बदले में लगने वाला शब्द। पॉजिटिव एडजेक्टिव्स क्या होते हैं दोस्तों? My, his, her, their, your, ये सब पॉजिटिव एडजेक्टिव, ये तो आप दिन रात यूज़ करते हैं, आपको मालूम ही है। और जेरेंड क्या होता है? कुछ भी नहीं है, verb plus I N G, going, eating, sleeping. तो कितना आसान है, ग्रामर को सीखना कोई मुश्किल नहीं है। तो इस प्रकार से सेंटेंस बनता है। कैसे मैं आपको सेंटेंस से समझाता हूँ कि कैसे बने सेंटेंस। जैसे आई डोंट MIND, MIND यहाँ पर आ गए हम, आई डोंट MIND, उसके बाद लिविंग हियर, जैसे ये सेंटेंस बना हुआ है। अब इस सेंटेंस में हमको ये वाला स्ट्रक्चर अगर यूज़ करना हो तो हम कैसे, यहाँ कोई कह रहा है हाँ मुझे यहाँ रहने में कोई दिक्कत नहीं है, I don't mind living here. अब देखते हैं कि नाउन, प्रोनाउन, पॉजिटिव एडजेक्टिव ये सब कैसे यूज़ होंगे। तो अब कहा जा रहा है I don't mind him living here, मुझे उसके यहाँ रहने से कोई दिक्कत नहीं है, अगर वो यहाँ रहेगा तो मुझे इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा, ये हिम जो है दोस्तों ये प्रोनाउन है, अगर आप चाहें तो यहाँ पर नाउन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे? अगर आपको बोलना हो कि मुझे पंकज के यहाँ रहने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, पंकज यहाँ रह सकता है, मान लेते हैं, तो आप कहेंगे I don't mind Pankaj living here. अब आप समझ गए दोस्तों कैसे बनते sentence, I don't mind Pankaj living here या I don't mind him living here. अगर वो कोई लड़की है तो हर लगा देंगे, I don't mind Shweta living here, मुझे यहाँ श्वेता के यहाँ रहने से कोई प्रॉब्लम नहीं है, या I don't mind her living here. अच्छा दोस्तों, ये जो लिविंग है यही तो जेरेंड है, वर्ब प्लस I N G. तो क्या किया हमने, हमने MIND के बाद या तो हम नाउन का इस्तेमाल करेंगे, नाम दे देंगे, या प्रोनाउन हिम है, लिविंग जेरेंड है, वर्ब प्लस I N G here. नहीं तो अच्छा क्या कहा गया यहाँ पर, पॉजिटिव एडजेक्टिव का कैसे इस्तेमाल होगा? तो दोस्तों आप यहाँ पर हिम की जगह पर आप पॉजिटिव एडजेक्टिव यानी हिज भी लगा सकते हैं। I don't mind his living here, वो मैंने यहाँ लिखा है, I don't mind his living here. यानी अगर आपको ये बात कहनी हो कि मुझे उसके, अगर वो लड़का है उसके यहाँ रहने से कोई प्रॉब्लम नहीं है और आप प्रोनाउन का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप हिम लगाएंगे, और अगर आप पॉजिटिव एडजेक्टिव का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको हिज लगाना चाहिए। और दोनों ही सेंटेंस एकदम करेक्ट है ग्रामेटिकली। तो आप बोल सकते हैं I don't mind him living here या I don't mind his living here. तो दोस्तों इस प्रकार से प्रोनाउन या नाउन या पॉजिटिव एडजेक्टिव का इस्तेमाल जेरेंट के साथ वर्ब प्लस आईएनजी के साथ करके ये सेंटेंस बनते हैं। तो आप समझ गए। उसके बाद दोस्तों तीसरा यूज, तीसरा यूज क्या है?
कि वुड वुड you mind से स्टार्ट करके टू मेक रिक्वेस्ट्स, आप कोई भी रिक्वेस्ट किसी से कर सकते हैं। मान लेते हैं कोई सिगरेट पी रहा है और आप उसको बो, बो, जाके बोल रहे हैं कि क्योंकि वो नॉन स्मोकिंग जगह है, जोन है, आप वहाँ पर सिगरेट पीना अलाउड नहीं है, तो आप उसको जाके बोल रहे हैं कि आ, क्या अगर आप यहाँ सिगरेट नहीं पियेंगे तो चलेगा, आपको बुरा तो नहीं लगेगा, आपको कोई दिक्कत तो नहीं। Would you mind to make request, would you mind not smoking, would you mind not smoking, अगर आप सिगरेट नहीं पियेंगे तो आपको कोई दिक्कत तो नहीं है। यहाँ भी बोल रहा हूँ तो उसमें here add कर देंगे, would you mind not smoking here, would you mind not smoking here, यहाँ। Would you mind going there, क्या आप वहाँ जाएंगे, थोड़ा कोई दिक्कत तो नहीं है, इस प्रकार से बोल सकते हैं। या यहाँ कहा गया है, दूसरा एग्जाम्पल है, would you mind moving your car, आपकी गाड़ी कहीं पर खड़ी है और आपकी गाड़ी के पीछे किसी ने गाड़ी लगा दी, अब आप कैसे निकालेंगे अपनी कार, तो आप कार वाले को बोल रहे हैं कि आप थोड़ा गाड़ी आगे कर लोगे, आपको कोई दिक्कत तो नहीं है, एक्चुअली आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं। So would you mind moving your car. तो दोस्तों इस प्रकार से MIND वर्ड का इस्तेमाल होता है Spoken English में। आपको ध्यान से इन यूजेस को सीख के और इनको अपनी Spoken English में इस्तेमाल करना चाहिए, जिससे कि आप अच्छी तरह से इंग्लिश बोल सकें। दोस्तों अगर आपको आज की क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और फ्रेंड्स के साथ शेयर करने से उनको भी इसका फ़ायदा होगा। अगले वीडियो में हम मिलेंगे और फिर मिल करके एक अच्छी बात सीखेंगे। Thank you very much, I will see you soon, bye bye.